नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News. मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव खत्म हो गया है और बिहार में नई सरकार का गठन भी अब हो गया है। आपको बता दें कि 16 नवंबर शाम साढ़े चार बजे बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में नीतीश कुमार ने लगातार सातवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है और मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नीतीश कुमार विराजमान हो गए हैं। तो वहीं मैं आपको बता दूं कि नीतीश कुमार के शपथ ग्रहण समारोह में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी पहुंचे। साथ ही साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शपथ ग्रहण समारोह में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस भी मौजूद रहे। साथ ही साथ मौके पर बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। तो वहीं मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद जब नीतीश कुमार मीडिया से मुखातिब हुए तो उस दौरान उन्होंने कुछ बातें कही SUSHIL MODI को भी लेकर। SUSHIL MODI इस बार बिहार के डिप्टी सीएम नहीं बने क्योंकि इस बार बिहार के डिप्टी सीएम दो लोग हैं, तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी। तो SUSHIL MODI बिहार के उप मुख्यमंत्री क्यों नहीं बने, इस पर नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा है और साथ ही साथ मुख्यमंत्री पद शपथ ग्रहण करने के बाद मीडिया से बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा, आप सुनिए इस वीडियो में।
का फैसला है उसी के अनुरूप फिर से एनडीए की सरकार बनी है। हम लोग मिलकर काम करेंगे, जनता की सेवा करते रहे, जनता की सेवा करते रहेंगे, यही हम लोग का कर्तव्य है।
सर SUSHIL MODI को क्या आप मिस करेंगे?
हाँ, आपको तो
SUSHIL MODI को मिस करेंगे?
तो अलायंस में तो भारतीय जनता पार्टी का निर्णय है कि उनके कौन-कौन लोग मंत्री पद पर रहेंगे, उप मुख्यमंत्री के रूप में काम करेंगे, ये सब तो उनका निर्णय है।
हम्म। तो क्या उनकी काबिलियत का इस्तेमाल करना चाहिए बीजेपी को?
लेकिन हम लोगों का नहीं, वो तो एक बीजेपी के का निर्णय है, इसलिए यह प्रश्न तो आपको बीजेपी से पूछना चाहिए।
तो सुना आपने, नीतीश कुमार कह रहे हैं कि सुशील कुमार मोदी को डिप्टी सीएम नहीं बनाया गया, तो यह सवाल मीडिया बीजेपी से जाके पूछे, ये भारतीय जनता पार्टी का फैसला है। अब मैं आपको बता दूं कि बिहार में नई सरकार का गठन हो गया है। 16 नवंबर को मुख्यमंत्री के पद पर नीतीश कुमार ने लगातार सातवीं बार शपथ ली। और वहीं मैं आपको बता दूं कि 22 नवंबर को, आगामी 22 नवंबर को विधायक दलों का भी शपथ ग्रहण समारोह होगा। जितने भी विधायक बिहार विधानसभा चुनाव में जीते हैं उनका शपथ ग्रहण समारोह 22 नवंबर को आयोजित किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।